बिहार में विशेष राज्य के दर्जे की मांग को लेकर घमासान मचा हुआ है। चारों तरफ एक ही बात का चर्चा है कि इस बार बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलने वाला है कि नहीं। लेकिन उससे पहले जीतन राम मांझी बैकफुट पे चले गए और अब चिराग पासवान की सांसद shambhavi chaudhary ने कुछ ऐसा बयान दिया जिसके बाद यह प्रतीत होने लगा कि क्या चिराग पासवान भी बैकफुट पे आ गए हैं। इस पूरी जानकारी, इस पूरे घटनाक्रम से हम आपको रूबरू कराएंगे और आपको बताएंगे चिराग पासवान की सांसद shambhavi chaudhary ने ऐसा क्या कुछ कह दिया जिससे अब Nitish कुमार की राह और ज्यादा मुश्किल बड़ी हो गई है। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. बिहार के विशेष राज्य के मांग को लेके बिहार में इन दिनों खूब चर्चा चल रहा है और मैं आपको यह भी बता दूं कि 23 जुलाई को केंद्र सरकार अपना बजट पेश करने वाला है और इसको लेके विशेष पैकेज का भी मांग जो है वो बहुत तेज है। इसी बीच सबसे पहले जीतन राम मांझी बैकफुट पे आते हैं और कहते हैं इस तरीके का मांग करना ही बेवकूफी है और दीवार पे सर पटकने जैसा है, क्योंकि नीति आयोग ने जो कहा था कि अब किसी को स्पेशल स्टेट जो है वो नहीं बनाया जाएगा, तो ये पॉसिबल ही नहीं है, ये संभव ही नहीं है कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिले, तो इस तरीके का मांग आप ना करें। जबकि जीतन राम मांझी उस वक्त तक साथ थे जब सदन में इस मुद्दे को उठाया जा रहा था, लेकिन वो बैकफुट पे आ गए। उसके बाद चिराग पासवान के हर एक सांसद ने यह बात कहा था, खुद चिराग पासवान ने भी कहा था कि बिहार को जो है वो स्पेशल स्टेट यानी विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। चिराग पासवान ने कहा था कि अगर जेडीयू इसकी मांग कर रही है तो ये दबाव की राजनीति नहीं कर रही है, बल्कि बिहार का हक है और ये मिलना चाहिए। उन्होंने मोदी जी से ये गुजारिश भी की थी कि भाई अगर नीति आयोग में कुछ बदलाव हो सके तो कर दीजिए और बिहार को विशेष राज्य का दर्जा जो है वो दे दीजिए। लेकिन अब shambhavi chaudhary ने जो बयान दिया है उसके बाद यह स्पष्ट हो गया है कि कहीं ना कहीं अब चिराग पासवान की पार्टी, स्वयं चिराग पासवान भी बैकफुट पे नजर आते हुए दिखाई दे रहे हैं जीतन राम मांझी की तरह, जहां पे shambhavi chaudhary ने स्पष्ट कर दिया कि यह अब पॉसिबल ही नहीं है। जिस तरीके से नीति आयोग ने यह सब कुछ बनाया, एक सिस्टम सेट किया, उसके हिसाब से बिहार को स्पेशल स्टेट का दर्जा जो है वो नहीं मिलने वाला, तो आपको विशेष पैकेज से ही काम चलाना पड़ेगा। लेकिन हां, बिहार को स्पेशल पैकेज मिले और इससे ज्यादा विकास हो सकता है। इससे पहले राजीव प्रताप रूडी जो कि बीजेपी के सांसद हैं सारण से, उन्होंने भी यही बात कहा था कि विशेष राज्य से ज्यादा विशेष पैकेज की जरूरत है बिहार को और वो मिलना चाहिए। वो बीजेपी के सांसद है, उन्होंने ये बात कहा था। और अब shambhavi chaudhary ने भी इस बात को कह दिया है कि भाई बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं मिल सकता, क्योंकि नीति आयोग ने जो एक, एक तरीके से एक एजेंडा सेट किया हुआ है इसके लिए, उस पे बिहार खरा नहीं उतरता और इसलिए स्पेशल पैकेज जो है वो बिहार को नहीं मिलने वाला। और अब इसके बाद ये एकदम से प्रतीत हो रहा है कि जिस तरीके से जीतन राम मांझी अचानक से बैकफुट पे चले गए थे, उसी तरीके से अब चिराग पासवान की भी पार्टी जो है वो बैकफुट पे चली गई है। और अब बिहार को विशेष राज्य के दर्जा दिलवाने को लेके जेडीयू अकेले खेलता हुआ नजर आ रहा है, वो भी फ्रंट फुट पे जाके, लेकिन वो अब संभव होता हुआ नजर नहीं आ रहा क्योंकि एक एक करके जो सभी दल हैं वो पीछे हट रहे हैं। जेडीयू भी बात को समझ जाएगा कि ये संभव नहीं होने वाला। हालांकि तेजस्वी यादव ने भी इसके ऊपर बोला था कि कैसे भी करके बिहार को स्पेशल स्टेट का दर्जा जो है वो मिलना चाहिए, लेकिन अब ये सारे नेता जिन लोगों ने ये बात कही थी वो धीरे-धीरे पीछे हटते हुए नजर आ रहे हैं और ये अब लगभग तय हो गया है कि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा जो है वो नहीं मिलने वाला। शांभवी के बयान के बाद ये भी क्लियर हो गया है कि चिराग पासवान की पार्टी भी कहीं ना कहीं इस बात को एक्सेप्ट कर चुकी है कि नीति आयोग ने जो नियमों में बदलाव किए उसके बाद से बिहार को या फिर किसी भी स्टेट को स्पेशल राज्य का दर्जा देना लगभग असंभव है और इस वजह से इस बार बिहार को या इस बार क्या कभी भी बिहार को स्पेशल स्टेट का दर्जा नहीं मिलने वाला। हाँ, लेकिन बिहार को विशेष पैकेज की आवश्यकता है और वो नरेंद्र मोदी जी, बीजेपी की गवर्नमेंट, एनडीए की गवर्नमेंट जो है वो प्रोवाइड करवाए, वो दे और उसके बाद ही बिहार का विकास हो सकता है। इसको लेके कई सारे बातें जो है वो सामने आ रहे हैं। एक एक करके जो नेतागण एक समय पे जेडीयू के साथ थे वो धीरे धीरे पीछे आते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि सबको ये बात पता चल चुका है कि नीति आयोग के बदलाव जो हुए हैं नियमों में, उसकी वजह से बिहार को स्पेशल स्टेट का दर्जा नहीं मिल सकता। बाकी इस खबर को लेकर, इस जानकारी को लेकर और जिस तरीके से shambhavi चौधरी ने अपना बयान दिया है, चिराग पासवान की पार्टी की सांसद, सबसे कम उम्र की सांसद, इस बात को लेकर आप क्या सोचते हैं कृपया कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट करके अपना विचार हम तक जरूर पहुंचाइए। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।